वजीटा गोकू से कहता है अब थोड़ी देर आराम कर लो केकरोट मैं जाकर खाने की चीज़े और कुछ एक्विमेंट्स लेकर आया जिससे फिर आम और हार्ट ट्रेनिंग करेंगे फिर गोकू कहता है ठीक है वजीटा पर थोड़ा जल्दी करना क्योंकि टूर्नामेंट बैड होते हुए टाइम चेंबर से बाहर आ जाता है और फिर गोकू सोचता है वजीटा को आने में पक्का काफी देर हो जाएगी क्योंकि बुलमा उसे जल्दी आने कहां देगी चलो मैं थोड़ा सो ही लेता हूँ बोड़ी को भी आराम मिलेगा इसके बाद सीन जाता है ट अब डिश्ट्रोयर यहां क्या कर रहे हैं बीरस कहता है वजीटा यह सब यहां इसलिए आये हैं क्योंकि इन सब को मेरी बातों पर विश्वास नहीं इने लगता है कि मैं गोकू को छोड़ दूँगा इसलिए यहां अपनी आखों से देखने आये हैं तो वजीटा अब बैटिया चाल और यह कितने डरे हुए हैं क्योंकि कैकरोट ही था जिसने तुमारे उस महांच जीरेन को हराय था जो अपने डिश्ट्रोयर से भी ज्यादा ताकतवर है क्यों बैल मोड मैंने सही कहा ना फिर बैल मोड कहता है ओए तेजी तो हिम्मट कैसे हुई एक कर दिया यह सुनकर बैल मोड पूरे गुस्से में आ जाता है तभी चैंपा कहता है भाई इस वजीटा से कहो यह जो भी टाइम बम है इसे फोड़ो वरना हम सब इसे फोड़ देंगे और फिर मत बोलना कि तुमारा यह प्यारा प्लैनेट भी उड़ गया फिर भीरस मैं यह गलत कर रहा हूँ पर अब यही रस्ता बचा है और तभी वजीटा एक एनरजी चार्ज करके टाइम चेंबर पर मार देता है जिससे टाइम चेंबर का दरवाजा तूर जाता है और तभी अंदर सोया गोकु नीन से जाग जाता है और मैसूस करता है लगता है बाहर स चलकर देखना ही चाहिए और फिर गोकू टाइम चेंबर से बाहर जाता है पर तब ही वो देखता है कि टाइम चेंबर का गेट तूट चुका है जिसे देखकर गोकू शोक्त हो जाता है और कहता है यह किसने किया है किसने इस दरवाजी को तोड़ा है वो अटैक हाँ वो अट चुट चुका है पर वजीटा जानता है कि मैं अभी भी टाइम चेंबर में हूँ तो वो मुझे जरूर यहां से निकाल लेगा मुझे ज्यादा चिंता नहीं करने चाहिए और फिर गोकु वजीटा का इंतचार करता है और बाहर सब टिश्टोयर भी अपने अपने युनिवर में चले जाते हैं और कुछ गंटों बाद टूर्नामेंट शुरू हो जाती है जिसमें बैल मोर्ट रमची और सिड्रा बीरस और वजीटा पर हमला कर देते हैं और फिर बीरस रमची और सिड्रा पर अडेक कर देता है और वजीटा बैल मोर्ट से बेढ़ जाता है और सबसे पहले युनिवर्स 12 और युनिवर्स 2 बाहर हो जाते हैं और बाद में युनिवर्स 3 और युनिवर्स 5 भी एलिमिनेट हो जाते हैं और तब ही जिरेन युनिवर्स 1 को एलिमिनेट कर देता है और फिर बीरस भी रमची को रिंग से बाहर कर देता है और फिर लिकर और उसके मोटल को चैमपा और कुटेला मिलकर गिरा देते हैं और तब ही वजीटा बैलमोट पर भारी पड़ जाता है और जीरेन बैलमोट की मदद करने जाता है पर कुटेला जीरेन को रोक देता है ये देखकर बैलमोट स्टॉक हो जाता है और कहता है अरे ये क्या कर रहे हो तुम सब आपस में मत लड़ो और फिर जीरेन क्योटेला को भी रिंग से बाहर कर देता है और बैल मूट की हेल्प के लिए चला जाता है और दूसरी तरफ बीरस सिड्रा को भी ऐलिमनेट कर देता है और फिर उसकी चैंपा के साथ फाइट हो जाती है और दोनों ही लड़ते लड़ते थर जाते हैं फिर चैंपा कहता है भाई मुझे पता है मैं तुम से जीत नहीं सकता पर मैं तुमें भी जीतने नहीं दूंगा और ये कहकर चैमपा बीरस को अपने साम रिंग से बाहर ले जाता है और अब वजीटा रिंग में अकेला होता है और उसके सामने जीरेन और बैलमोड होते हैं और तोनों ही वजीटा पर अटैक कर देते हैं इसके बाद सीन जाता है टाइम चैमबर में जहां गोकु के सबर का बान टूर जाता है और वो कहता है मुझे नहीं लगता वजीटा मुझे यहां से बाहर निकालने वाला है वरना अभी तक उसे आ जाना चाहिए था ये जरूर वजीटा ने जान बूच कर किया होगा ताकि व वजीटा तुम कितने मतलब ही निकले और फिर गोकु फैसला कर लेता है कि अब वो खुद ही इस टाइम चैमबर से भाहर निकलेगा और फिर गोकु अपना पावर अप करता है और सीधा सूपर सेन ब्लू में ट्रांसफोर्म हो जाता है और अपना पावर लेवल भढ़ाने करता है कायोकेन भी टाइम चैमबर को नहीं तोड़ पाती फिर गोकु कायोकेन को मेट्रे टाइमस पर ले जाता है और अब भी टाइम चैमबर को कुछ नहीं बिगरता फिर गोकु सोचता है टाइम चैमबर तो पहले से काफ़ी अपग्रेड हो चुका है और इस बार इसमें गुकु की काफी एनर्जी यूज होने लगती है और थोड़ी देर बाद जमिन पर गुकु गिर जाता है और भेयोश हो जाता है और इसके बाद सीन दोबारा टूर्नमेंट में जाता है जहां वजीटा अकेले ही जिरेन और बैलमोड का सामना कर रहा होता है और फिर व रिंग के कोने पर बैलमोड महुचता है और वजीटा कहता है अब क्या हुआ जोगर हार मान ली और तभी बैलमोड स्माइल करता है अरे वजीटा पीछे तो देखो और तभी जीरेन एक एनरजी बोल चार्ट कर चुका होता है और वजीटा पर मार देता है जिससे वजीटा सीधा ring से बाहर गिर जाता है universe 11 tournament जी जाता है और grand priest universe 11 को सुप्रीम universe बना देते हैं और कहते हैं कि अब से universe 11 सभी universe का head होगा और सभी god की होने वाली meeting में universe 11 के destroyer bell mode head होगे और फिर सभी अपने अपने universe में चले जाते हैं और फिर scene goku पर जाता है और गोकु ये डिसाइड कर लेता है कि अब वो वजीटा से बदला लेकर रहेगा पर गोकु देखता है कि उसका खाना बहुती कम बचा है पर फिर भी वो हार नहीं मानता वो लगातार ट्रेनिंग करने लग जाता है और फिर हमें वजीटा दिखाय जाता है जो डेंडे से चोको जाता है और सोचता है ऐसे तो केकरोड मारा जाएगा क्योंकि उसके पास अब जादा खाना नहीं बचा होगा और फिर वजीटा ड्रागन बोल एक्ट करके शैंडरोन से विश मांगता है कि गोकु को यहां अर्थ पर ले आए तब ही शैंडरोन कहता है यह नहीं हो सकता वो एक अलग डाइमेंचन में है फिर वजीटा कहता है तो ठीक है गोकु को इमोटल कर दो ताकि वो भूग से ना मरे और बिना खाए भी यह जिन्दा रह सके फिर शैंडरोन वजीटा की यह विश पूरी कर देता है और तभी गोकु को एक अलग सी एनरजी अपने अंदर प्रील होती है और उसको अब भूग भी नहीं लगती फिर गोकु कहता है लगता है मैं इमोटल हो चुका हूं मुझे अब बिल्कुल भी भूग नहीं लग रही है और गोकु नौन स्टोक ट्रेनिंग करने लगता है और अपनी सारी फॉर्म्स को मास्टर कर लेता है और ऐस प्रवाजी ते ही 10 दिन बीच जाते हैं जो गोकु के लिए 10 साल के बराबर होते हैं अब गोकु टाइम चैंबर में 10 साल ट्रेनिंग कर चुका होता है और वो अपनी अल्टरा हिस्टिंग को ओम्नी कोड लेवल तक ले जाता है और अब गोकु का नेचर पूरी तरह से बदल वो अब बहुत ही जादा अग्रेसिव हो जाता है और उसके दिमाग में एक ही बात चल रही होती है वजीटा से बदला लेना और फिर गोकु कहता है वजीटा मैं तुमारी सोच से कई जादा पारफुल हो जाऊंगा और सबसे जादा भी ताकि मल्टिवर्स में कोई भी और अब गोकु ओमनी गोड और ग्रैंट प्रिस से भी कई कुना जादा पारफुल हो जाता है और फिर गोकु एक नया लेवल एक्षिव कर लेता है और कहता है मैं आ रहा हूं वजीटा और तभी गोकु एक जो साथ रोर कोता है और अपना बावरॉप करने लगता है जिसस से कहता है तुम तो एक एंजल जैसे दिख रहे हो और ये कौन जी जगा है वो एंजल कहता है ये मेरा वर्ड है